Hello friends, Pragya's kitchen में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। Pragya's kitchen में आज एक नई दो दो रेसिपी बनेगी, दोनों ही ऐसी है बिना भूख के ही खाने का मन हो जाए। टीवी देख रहे हो या ट्रेन में सफ़र कर रहे हो या पढ़ाई कर रहे हो, बनाना इतना इजी कि बच्चे ही बना लें और खाने में टेस्टी है और हेल्दी, इतनी आयरन और कैल्शियम का खजाना है ही। तो शुरू करते हैं। मैंने एक पैन लिया है और इसके अंदर ये मैं वन फोर्थ कप जितना घी ले रही हूँ। आप तेल भी ले सकते हैं और बटर भी ले सकते हैं। इसको अपन मेल्ट होने देते हैं। घी मेल्ट होता है तब तक अपन ये फॉक्स सीड देख लेते हैं। मार्केट में बहुत ही इजीली अवेलेबल है। ये मैंने चार कप लिया है और वज़न से देखें तो डेढ़ सौ ग्राम लगभग लिया। आपकी जितनी रिक्वायरमेंट हो उस हिसाब से ले ले। और घी अपना गर्म हो चुका है। अब अपने को फूल मखाने लो फ्लेम पर रेगुलर चलाते हुए रोस्ट करना है। फूल मखाने को रोस्ट करने में घी अच्छा लगता है। अगर आपको घी पसंद नहीं है या नहीं खाना है तो उसके जगह आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं, बट आपको इसको लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। और देख सकते हैं फूल मखानों ने पूरा घी सोख कर लिया। तो मैं इसके अंदर ये एक टेबल स्पून के बराबर घी इसमें और डाल रही हूँ। और अपने को इसको लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। आप लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे तो अंदर तक ये अच्छे से रोस्ट हो जाएंगे। तो आप इनको लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं। ये तो कैल्शियम का खजाना है, तो ये तो बच्चों और बड़ों को सबको खाना चाहिए। अब मैं इसके अंदर हाफ टी स्पून जितना ये काला नमक डाल रही हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और मैंने छोटे वाले गैस पे रखा है, एकदम लो फ्लेम पे रखिए। आपकी गैस की फ्लेम के अकॉर्डिंग समय कम ज़्यादा लग सकता है। तो नमक मैंने इसमें पहले डाल दिया ताकि नमक अच्छे से सारे मखाने पे आ जाएगा, तो अच्छा टेस्ट आएगा। और देख सकते हैं रोस्ट करते हुए मेरे को इसको पंद्रह बीस मिनट लगभग हो चुके हैं। और इसको रोस्ट करने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। बस ये रोस्ट हो चुके हैं। अब मैं इसके अंदर ये वन फोर टी स्पून जितनी काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। यहाँ पर आप मैगी मसाला, चाट मसाला जिस फ्लेवर का पसंद करते हैं वो फ्लेवर इसमें डालकर टेस्टी बना सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसमें जलजीरा भी डाल सकते हैं, वो भी डालेंगे तो फूल मखाने का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें हल्दी, लाल मिर्च डाल के भी आप बना सकते हैं। ये परफेक्टली रोस्ट हो चुके हैं, देख सकते हैं मैंने इस तरीके से तोड़ा तो एकदम चूरा हो रहा है, मतलब अपने तैयार हो चुके हैं। अब आप इनको एक महीने तक स्टोर करें। नेक्स्ट रेसिपी की तरफ चलते हैं। बनाने वाले अपन popcorn. popcorn बनाने के लिए इस तरीके की ये मक्की मार्केट में बहुत इजीली मिल जाती है, जिससे अपने popcorn तैयार होते हैं। ये स्पेशली popcorn के लिए ही होती है। यहाँ पर मैंने ये वन कप जितनी ये मक्की लिए है। इसको बनाने के लिए मैंने वही कढ़ाई ले ली है और ये अपना एक सर्विंग स्पून है, ये भर के मैं घी डाल रही हूँ। मैंने यहाँ पर घी लिया है, आप चाहे तो ऑयल भी ले सकते हैं। अभी मैंने गैस की फ्लेम ऑन रखी है, घी को मेल्ट होने देते हैं एक बार, और घी मेल्ट होने पर ही अपने को जो मसाला ऐड करना है वो ऐड करेंगे। popcorn तो बच्चे और बड़ों को सबको खाना पसंद है। आपने बहुत बार मार्केट से ला के खाया होगा, आज मार्केट से कहीं गुना सस्ते और अच्छे बनाने वाले हैं। तो घी मेल्ट हो चुका है। अब मैं इसके अंदर ये वन फोर टी स्पून के बराबर ये मैंने हल्दी पाउडर लिया है। मैं यहाँ पर जो मार्केट में बटर वाले popcorn मिलते हैं वही बना रही हूँ। मैंने यहाँ पर घी लिया, आप चाहे तो बटर भी ले सकते हैं। और ये मैंने हाफ टी स्पून जितना सेंधा नमक लिया है, आप जो नमक इस्तेमाल करते हैं वो ले सकते हैं। बस अब कुछ नहीं मिलाना है, इसको एक बार अच्छे से घी में मिक्स कर लेते हैं और जो अपनी popcorn वाली मक्की है वो इसके अंदर डाल देते हैं। अभी मैंने गैस की फ्लेम एकदम लो पे रखी है, ये सब मैं लो पर ही कर रही हूँ। एक बार मक्की को हल्दी और नमक से अच्छे से कोट कर लेते हैं। बस ये मैंने इसको अच्छे से फैला दिया है। अब अपने को हाई फ्लेम पर और ढक्कन लगाकर popcorn तैयार करने हैं। और आप देख सकते हैं धीरे-धीरे ये घी गर्म होने लगा है और popcorn बनना शुरू हो चुके हैं। ये आपको लीड लगाकर ही करना है। मेरे चैनल पर कुकर में popcorn किस तरीके से बनाएं उसका वीडियो भी अपलोड है। मैंने यहाँ पर ये आज कढ़ाई में बनाया है। कढ़ाई में भी बहुत ही इजीली popcorn बन रहे हैं, देख सकते हैं। और इन popcorn को बनने में पाँच मिनट लगभग लगते हैं। देख सकते हैं popcorn अपने बहुत ही अच्छे से बन रहे हैं और पूरी कढ़ाई popcorn से भर चुकी है। और अब मैंने ये ढक्कन हटा दिया, नीचे थोड़ी मक्की बची है तो वो अभी बन रही है। जब इस तरीके से ये उछलना बंद हो जाए और इसकी आवाज़ भी बंद हो जाए, मतलब अपने popcorn बनकर तैयार हो चुके हैं। और मैंने अभी ये गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और ये अपने बटरी popcorn बनकर तैयार हो चुके हैं। मैंने यहाँ पर एक कप मक्की ली थी और देख सकते हैं इतने सारे popcorn बनकर तैयार हो चुके हैं। आज के बाद बाज़ार से popcorn लाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, घर पे आप ताज़ा बनाएं और खाएं और खिलाएं। आज की हमारी ये कॉम्बो रेसिपी आपको कैसी लगी और Pragya's kitchen पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलें।
और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और फ्रेंड्स और रिलेटिव को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलें। सब्सक्राइब के बटन के पास बेल आइकन है तो उसको प्रेस करेंगे तो हमारी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ।